माधुर्य। तो वेश श्रृंगार से शोभा का बढ़ना, उसका नाम है सौंदर्य। लावण्य का तात्पर्य है श्री अंग के चारों ओर निकलने वाली लहर। माधुर्य का तात्पर्य है श्री अंग का सब काल में सुंदर लगना। किम वर्णितम स्यात्, उसका क्या वर्णन किया जाए। द्रव्य योग्या लौकिकैर्नोपमास्या, कोई लौकिक वस्तु से इनकी तुलना दी ही नहीं जा सकती, परंतु हमारी अपनी सीमा है, क्योंकि हम जिसके अभ्यस्त रहे हैं अभी तक उसी का वर्णन करेंगे। इसलिए नयन की तुलना कमल से करेंगे, श्रीहस्त की तुलना कमल से करेंगे। अब कहाँ संसार का कमल, कहाँ श्रीहस्त की शोभा। परंतु फिर भी प्राकृत जो उपमान दिए जाते हैं वे प्राकृत उपमान केवल इसलिए हैं क्योंकि कोई दूसरा साधन नहीं है, हमारे पास में दूसरा माध्यम नहीं है। तो द्रव्य योग्य लौकिक नोपमास्यात्। उपमा का एक नियम है कि उपमा सर्वदा उत्तम से दी जाती है। जो हीनोपमा है वह अच्छी नहीं मानी जाती, उसको दोष माना जाता है। परंतु यहां पर हीनोपमा ही व्यवस्था है, हीनोपमा के अलावा कोई उपाय नहीं है। संसार की वस्तुओं को देख करके ही उससे ही उपमा दी जाएगी, और जब तक उपमा नहीं दी जाएगी तब तक बिंब, एक इमेज हृदय में बैठेगी नहीं। इसलिए उपमा कहीं हीन उपमा भी देनी पड़ेगी। तो लौकिक नोपमा स्यात्, लौकिक पदार्थ से उपमा नहीं हो सकती है। किम मान्येनो द्वार केंद्रेण नापी, और तो और क्या, कोई दूसरा कोई उपाय हमारे पास में नहीं है। द्वार केंद्रेण नापी, यहां तक कि द्वारका के स्वामी श्री द्वारकाधीश, उनकी भी तुलना श्री कृष्ण से नहीं दी जा सकती। द्वारकेंद्र द्वारकाधीश, उनकी भी तुलना श्री कृष्ण से, श्री मदन मोहन से नहीं दी जा सकती है। द्वारकेंद्रेण नापी। कृष्णो यथा नागर शेखराग्रो राधा तथा नागरिका वराग्र्या। राधा यथा नागरिका वराग्या कृष्णस्तथा नागर शेखराग्र्य। अब कौन की तुलना किससे दी जाए? यहां पर श्री कृष्ण की तुलना श्री किशोरी जी से और श्री किशोरी जी की तुलना श्री श्याम सुंदर से कहीं दी जा सकती है।
श्री परस्पर एक दूसरे की तुलना ही एक दूसरे से कहीं दी जा सकती है, किसी दूसरे से दूसरे की तुलना नहीं दी जा सकती है। हमारे पास में कहीं कोई उपमान नहीं है और काव्यशास्त्र ये कहता है कि हीनोपमा नहीं दी जाएगी, परंतु हीनोपमा न दिए जाने पर भी हमारे पास में हीनोपमा के अलावा कोई उपाय नहीं है। यदि उत्तम उपमा देनी है तो उत्तम उपमा श्री कृष्ण की राधिका से और राधिका की कृष्ण से ही दी जा सकती है। उनकी उपमा वे ही है। एक अलंकार होता है, उसका नाम है कहीं अनन्योक्ति, जहां पर उससे उसी वस्तु की उपमा दी जाए, वो अनन्योक्ति जो अलंकार है, वो अनन्योक्ति अलंकार यहां पर है कि राम से राम, सिया से सिया, राम रावण यो युद्धम, राम रावण यो रिवो, ये अनन्योक्ति जो अलंकार है। इसी प्रकार श्री कृष्ण की तुलना श्री राधिका से, राधिका की तुलना कृष्ण से। और यहां पर एक सिद्धांत भी निरूपण कर दिया कि श्री राधा कृष्ण ये तत्वैक्य होकर के विराजमान है, तत्वतः एक नहीं। शंकराचार्य जी कहते हैं कि तत्वैक्य होकर के विराजमान है। बड़ा सुंदर एक वचन उन्होंने स्थापित किया, बहुत सुंदर, माने वो एक बड़ा सिद्धांत, उसी सिद्धांत का यहां पर वर्णन कर रहे हैं कि कृष्णो यथा नागर शेखराग्रह, जैसे श्री कृष्ण नागर शेखराग्र हैं, नागर जनों में परम श्रेष्ठ हैं, राधा तथा नागरिका वराग्रया, ऐसे ही श्री राधिका नागरी जनों में सर्वश्रेष्ठ होकर के विराजमान है। रसकों ने नागर शब्द की परिभाषा दी कि रस की वृद्धि में जो चतुर हो उसका नाम है नागर। नागर माने रस वृद्धि में कुशल, उसका नाम नागर। तो जैसे श्री कृष्ण नागर शेखराग्र हैं, माने रस वृद्धि में परम चतुर, इसी प्रकार राधा तथा नागरिका वराग्रया, श्री राधिका भी नागरिकाओं में वराग्र होकर के रस वृद्धि करने में परम श्रेष्ठ होकर के विराजमान है। और राधा यथा नागरिका वराग्या, राधिका जैसे नागरिकाओं में, नागरी जनों में सर्वश्रेष्ठ हैं, इसी प्रकार कृष्ण तथा नागर शेखर आग्रह, श्री कृष्ण भी नागर शेखरों में अग्रगण्य हैं। अतः यदि कहीं तुलना की जाए तो इनके योग्य वे और उनके योग्य ये, ऐसे दोनों एक दूसरे के योग्य होकर के विराजमान हैं। दोनों दोनों के योग्य होकर के ही सर्वदा विराजमान। और एक ही जो ज्योति है वो राधा माधव इन दो रूपों में कहीं प्रकट होती हुई विराजमान हो रही है, सुशोभित हो रही है। ये दोनों तत्वैक्य होकर के विराजमान हैं। तत्व कहेंगे जो कहीं किसी के द्वारा उत्पन्न हुआ नहीं हो, स्वयं सिद्ध हो और भेद शून्य हो, उसका नाम तत्व। वदन्ति तत्तत्व वेदस तत्व यज्ञान मद्रम, स्वयं सिद्ध भेद शून्य जो पदार्थ है उसका नाम है तत्व। दोनों ही तत्व होकर के विराजमान, अतः तत्व की तुलना तत्व से ही की जा सकती है। तो राधा यथा नागरिका वराग्र्या कृष्ण तथा नागर शेखराग्र्य। ऐसे सर्वदा ये लीला बिहारी हैं और वो जो परतत्व है वो लीला रहित नहीं है, चेष्टा और विशेषण रहित नहीं है। कूटस्थ स्थिति में भी वह परतत्व सर्वदा लीला और गुणों से युक्त होकर के ही विराजमान है, लीला युक्त होकर के ही विराजमान है। अतः उसकी लीलाओं का वर्णन करते हुए लीलाओं के वर्णन में ही सर्वदा सर्वदा उत्कर्ष विद्यमान है। तत्व रूप में कृष्ण उपास्य उतने नहीं हैं जितने कि लीला बिहारी के रूप में उपास्य हैं। हम रसिकों के लिए, वृंदावन के उपासना करने वालों के लिए श्री कृष्ण तत्व रूप में उपास्य नहीं हैं, वह लीला बिहारी तत्व के रूप में उपास्य हैं, शुद्ध तत्व के रूप में नहीं, बल्कि लीला बिहारी तत्व के रूप में वे परम परम उपास्य हैं। और लीला उनका स्वरूप ही है, वह स्वरूप से भिन्न नहीं है, कहीं से बाहर से आया हुआ नहीं है, वह उनका स्वरूप ही है। स्नात्वा गतम गोपराजम बलरामेण संयुतम। इस प्रकार श्री कृष्ण ने स्नान किया। बलदाऊ जी सीधे साधे, जल्दी से, बलदाऊ जी के स्नान में देर नहीं लगती है, जल्दी से स्नान करते हैं, परंतु ये महाशय जी इनको नहलाना बड़ा कठिन काम। बार बार भागे, कभी इधर कभी ये ठीक नहीं हुआ, अभी ये श्रृंगार ठीक नहीं हुआ, अभी ये जो मरवट काढ़ी कपोल पत्र के ऊपर जो कमल पत्र का है वो ये पंखड़ी इस पंखड़ी के समान नहीं है, ये ऊंची हो गई है, फिर मिटा फिर दोबारा बना। तो ऐसे इनके श्रृंगार में बड़ी देर लगती है, बड़े नखरेबाजी, ऐसे नहीं है, यो नहीं यो, यो अच्छा लगेगा, यो अच्छा लगेगा। तो श्री स्नत्वागतम गोपराजम बलरामेण संयुतम संलक्ष्य लीनास्ता सर्वा द्रुतम कृष्णोग्रतो भवत। उस समय स्नान करके आगतम गोपराजम, कृष्ण तैयार हुए और उधर श्री गोपराज, श्री ब्रजराज, श्री नंदराय नंदराय भी पधारे हैं। बलरामेण संयुतम, श्री बलदाऊ जी नंद बाबा को बुलाने गए, उनको साथ में लेकर के पधारे। यहाँ पर लीला में थोड़ा सा क्रम में विपर्य कर दिया। कभी श्री कृष्ण पहले स्नान करके फिर गोदोहन के लिए जाते हैं। श्री गोविंद लीलामृत में जो क्रम वर्णन किया उसमें कृष्ण का आना, आने के बाद में कुछ जलपान करके माने संध्या भोग आरोप करके फिर श्री कृष्ण स्नान करने के लिए जाते हैं और स्नान करने के बाद में उत्थापन भोग नहीं, श्रृंगार भोग, संध्या भोग आरोप करके फिर स्नान करने के लिए जाते हैं। स्नान करने के बाद में फिर गोदोहन के लिए जाते हैं। सारे सखा आके कह रहे हैं, बोले भैया गैया एक टपका दूध भी ना दे रही है, जब तक तू ना आएगा तब तक गैया दुहावे में नहीं आएंगी। भैया सब भी कोशिश कर दी नहीं, गैया बछड़ान को लगाई ना रही है नीचे, जल्दी चल। श्री बलदाऊ जी भी, दाऊ भैया भी बाट देख रहे हैं। उस समय श्री कृष्ण आप आते हैं और आकर के फिर गैयाओं का दोहन करते हैं और गैयाओं का दोहन करके अथाई के ऊपर आकर के बैठे हैं। अब रसिक शिरोमणि हैं, इससे बोल उससे बोल, ये कहा हो रहे हो चाचा डंडौत और ताऊ डंडौत, एक एक से बात कर रहे हैं, एक एक भाई उनको बुला रहे हैं, गप लड़ा रहे हैं। फिर कहीं से छूट करके सबसे बात करके फिर निकुंज मंदिर में पधारेंगे किसी बहाने से। श्री प्रिया जी उस समय श्री निकुंज मंदिर में आएंगे संध्या पूजन के बहाने, पुष्प चयन के बहाने, और उस समय श्री श्याम सुंदर और श्री प्रिया इन दोनों को सब सखीगण निकुंज मंदिर में विराजमान करके संध्या आरती करती हुई विराजमान होंगी। तो वो सायंकालीन संध्या आरती। फिर संध्या आरती के बाद में कृष्ण जब आएंगे, इधर यशोदा जी कह रही हैं, बोले बाबा आए गए, बेटा जल्दी आओ जल्दी आओ। तब श्री कृष्ण भोजन करने के लिए आएंगे। परंतु यहाँ पे जो लीला का जैसे ही दर्शन हो रहा है जल्दी से, तो यहां पर श्री गोपराज श्री ब्रजराय जब पधारे, नंदराय बलरामेन संयुतम श्री बलदाऊ जी के संग में, उस समय बलदाऊ जी को श्री नंदराय का दर्शन करके, नंद बाबा का दर्शन करके संलक्ष्य लीनास्ता सर्वा, जितनी भी अन्य गोपियां थीं जो अभी तक श्री प्रियागण जो कृष्ण को सायंकालीन स्नान करा रही थी, श्रृंगार कर रही थी, वे सब की सब छिप गई। ये श्रृंगार रस की जो परंपरा है, रस की रीति बिल्कुल वैसी जैसी लोक व्यवहार की रीति है वैसी ही रस की रीति है। जैसे ब्रज के लोक व्यवहार में ससुर के सामने बहू नहीं आती है, पर्दा करती हैं, ऐसे ही श्रृंगार रस के आगे श्रृंगार रस बात्सल्य रस के आगे पर्दा करता है। श्रृंगार रस और बात्सल्य रस विरोधी हैं, परंतु जैसे प्रिय के प्रिय मित्र के आगे पर्दा नहीं किया जाता और मित्रगण भी भाभी के साथ में आनंदपूर्वक खेलते हैं, इसी प्रकार सख्य रस श्रृंगार रस का मित्र रस है, बात्सल्य रस श्रृंगार रस का लोक व्यवहार के अनुसार ही विरोधी रस है। दास्य रस भी प्रायः श्रृंगार रस का सहयोगी रस होकर के विराजमान। जैसे घर के जो दास हैं उनसे बहू भी कहीं संकोच नहीं करेगी और वह उनको भी आदेश दे सकेगी। ऐसे ही श्रृंगार रस में जो नंद भवन के दास हैं वे दास भी श्रृंगार रस को के अनुकूल होकर के विराजमान, परंतु कहीं छोटी सी थोड़ी सी दूरी रहेगी। ये थोड़ा सा अंतर और थोड़ा सा आदर का जो भाव है वो आदर के भाव को धारण करेंगी। क्योंकि हमारे ब्रज की एक रीति है कि वहां पर ससुराल की बिल्ली को भी बिल्ली जी कहकर के बोला जाता है, आदर दिया जाता है उसको भी, माने जाता माने थोड़ा सा आदर, ससुराल की जितनी भी चीज है उनको आदर दिया जाएगा। ऐसे ही कहीं अत्यंत आदर दे करके ही जो दास्य परकर है उसके प्रति भी कहीं आदर का भाव मधुर परकर में कहीं विराजमान है। बड़ों के जो दास हैं उनके प्रति आदर, अपने जो दास हैं उनके प्रति संकोच नहीं। दास भी दो श्रेणी के होंगे, एक हैं गुरुजनों के दास, श्री नंद यशोदा के जो दास हैं, दासी हैं, उनके प्रति आदर, परंतु अपने जो दासी हैं, जो मंजरी हैं, उनके प्रति कहीं आदेश का जो भाव है वो विराजमान रहेगा। तो ये ब्रज की जो रीति है, परिवार के संबंधों की जो रीति है, वही रीति विशुद्ध रूप में रसों की भी परस्पर मैत्री विरोधी भाव में वही रीति समझनी चाहिए। रौद्र रस, वात्सल्य रस, क्रोध रस, ये कहीं वात्सल्य रस के विरोधी होकर के, मधुर रस के भी विरोधी होकर के विराजमान, परंतु हास्य अद्भुत ये रस सर्वदा सहयोगी होकर के विराजमान होंगे। तो द्वादश रसों में ब्रज की लोक रीति के अनुसार ही इनको समझना चाहिए, लोक व्यवहार के अनुसार ही। तो यहां पर भी श्री नंद राय को आता हुआ देख करके संलक्ष्य लीनास्ता सर्वा द्रुतम कृष्णोग्रतो भवत, श्री कृष्ण के आगे से छिप गई, अर्थात कृष्ण के सामने नहीं रही। अभी तो कृष्ण के वाम भाग में सामने परिवेष्टित करके विराजमान थी, परंतु वहां से हट करके सब पर्दे में चली गई हैं, बाबा के सामने पर्दे में चली गई हैं। नंदो भोजनशालायाम आसीन कनकासने, उस समय श्री नंद बाबा भोजनशाला में विराजमान हुए, भोजन घर में, भोजन कोठा में विराजमान हुए। सोने के पट्टा लग रहे हैं और उन पट्टा के ऊपर श्री विराजमान हुए। सामने चौकी रखी हुई है, चौकी के ऊपर सुंदर जो तैयारी वो सज रही है। भोजन कर तुम आरे भे तथा तौ तस्य पार्श्वयोः, भोजन करना प्रारंभ किया और श्री नंद बाबा बीच में विराजमान हुए और तौ पार्श्वयोः, श्री कृष्ण बाईं ओर विराजमान हुए और श्री बलदाऊ जी श्री नंद बाबा के दाहिनी ओर विराजमान हुए। क्यों? बोले कभी कभी श्री ब्रजराज अपने हाथ से भी कन्हैया को भोजन कराते हैं और कन्हैया भी बाबा के हाथ से जो कौर मुख में दिया जाए उसको जितने चाव से आरोपते हैं, ऐसा अपने हाथ से भोजन करने में स्वाद नहीं आता है। तो नंद बाबा कहते हैं, बोले कन्हैया तू बैठ बाईं ओर, दाऊ भैया बड़ो है वो तो अपने आप भोजन कर लेगो, पर तू यदि मैं भोजन कराऊंगा तो उल्टो हाथ पड़ेगा बेटा, ये दाईं तरफ बैठेगा तो उल्टा हाथ पड़ेगा, इसलिए तुम बाईं ओर बैठो। तो स्वयं भी भोजन करते जाएं और श्री कृष्ण को भी भोजन कराते जाएं। तो वही वर्णन कर रहे हैं कि यशोदा नंदनो बामे, यशोदा नंदन बाईं ओर बैठे हैं और दक्षिणे रोहिणी सुता, श्री रोहिणी सुत बलदेव दक्षिण की ओर बैठे हैं। और तेषाम अहम तो महताम आग्रणे अभिमुखो पृथक, और मुझे इन नंद बाबा के भी और कृष्ण बलदेव इन दोनों के आग्रह से मुझे सामने बैठाया गया, मुझे सामने बैठाया गया। इसी तरह से प्रातःकालीन भोजन में मधुमंगल को सामने बैठाया जाता है और जब भी कोई चीज परोसने के लिए आती है नंद बाबा कहते हैं भैया पहले बामन देवता को, पहले मधुमंगल को दो। ये ब्रज की रीति, ब्रज का जो सहज व्यवहार है, ब्राह्मणों के प्रति आदर का, वो आदर का व्यवहार। तो पहले मधुमंगल को भोजन करे, मधुमंगल को परोसो, फिर मधुमंगल का ध्यान बाबा खुद रख रहे हैं कि कहीं मधुमंगल को मांगने की जरूरत नहीं पड़े, आदर आग्रह करके परोस रहे हैं। तो तेषाम अहम तो महताम आग्रहेणो, इन तीनों के आग्रह से श्री स्वरूप कह रहे हैं मुझे उस समय अभिमुखे पृथक सामने की पंक्ति में बैठाया गया। श्री रोहिण्या परिष्कृत्य रात्न सौवर्ण राजतई विविधई भाजनई दिव्यई प्रेतम ग्रह मध्यता। श्री रोहिणी जी ने उस समय रत्न के बने हुए, सुवर्ण के बने हुए और राजतई माने रजत चांदी के बने हुए जो पात्र हैं, उन विविध भाजनों से, दिव्य भाजनों से प्रेतम ग्रह मध्यता, रसोई के परोसने का जो सामान है उनको भेज रही हैं, थाल में, डोंगों में, पात्रों में उनको भेज रही हैं। परवेशमानम स्नेहनो मात्रा भोग पुरंदरः सर्व सद्गुण संपन्न मन्नम भुंगते चतुर्विधम। उस समय भोग पुरंदर, वे भोग करने में, भोजन करने में परम चतुर श्री कृष्ण, जिन्होंने न जाने कौन कौन से भोजन किए, शबरी के द्वारा दिए गए बेर को भी जो भोजन करें, जो श्री अन्नकूट में ब्रजवासियों के द्वारा दिए गए भोजन को, जो जगन्नाथ स्वरूप में अनंत अनंत जो भोजन है उनको समर्पित किए गए, श्री बिमला इत्यादि के द्वारा दिए गए भोजन को जो समर्पित करते हुए आरोगते हुए विराजमान अनेक अनेक धामों में अलग अलग रूप में जो महाभोजन करते हुए विराजमान हैं, वे ही यज्ञ पुरुष होकर के जो भोजन करते हुए विराजमान, वे भोग पुरंदर है। भोग पुरंदर में कृष्ण के जितनी भी भोग लीला विभिन्न स्थलों पर उसकी ओर संकेत कर दिया। वे भोग पुरंदर परवेशमान स्नेहिनो, स्नेह के द्वारा जब परिवेषण किया जा रहा है मां के द्वारा, सर्व सद्गुण संपन्नम अन्नम भुंगते चतुर्विधम, उस समय सर्व सद्विध सब प्रकार का जो अन्न है उस चार प्रकार के अन्न का भोजन कर रहे हैं। कोई अन्न भक्ष्य है, कोई पेय है, कोई चोष्य है, कोई चर्व है। ऐसे चार प्रकार के अन्न, जिनको चबा करके खाया जाए उनका नाम है चर्व, जिनको चूस करके खाया जाए उनका नाम है चोष्य, जिनको पिया जाए को उनका नाम है पेय, और जिनको यों ही निगला जाए, थोड़ा सा चबा करके और निगल लिया जाए, उनका नाम है भक्ष्य। ऐसे भक्ष्य, चोष्य, चर्व, पेय, सभी प्रकार के, चारों प्रकार के जो अन्न हैं उन अन्नों को श्री कृष्ण आरोपते हुए विराजमान हो रहे हैं। श्री नंद बाबा, श्री ब्रजराज आनंद पूर्वक आरोपते हुए विराजमान हो रहे हैं। नित्य श्री नंद बाबा उनके साथ में भोजन करें। हाँ, एकादशी के दिन थोड़ा गड़बड़ है। एकादशी के दिन कन्हैया तो सब खाएं और उनको तो फलाहार का भी चाहिए और अन्न का भी चाहिए, दोनों। अब यदि अन्य अन्न का परोसा जाएगा तो बच्चे को संतोष नहीं होगा। फलाहार में बनाए वो भी मेरी पातल पे आना चाहिए और जो अन्न का है वो भी आना चाहिए। तो एकादशी के दिन तो श्री नंद बाबा की अलग पातल, क्योंकि वे व्रत कर रहे हैं, परंतु और दिन एकादशी के अतिरिक्त श्री नंद बाबा और कन्हैया ये सब साथ साथ एक साथ आरोपते हुए विराजमान। ये रस की रीति। इसलिए एकादशी के दिन विशेष रूप से श्री ब्रजराज उनका प्रसाद है, श्री कृष्ण का भी प्रसाद है, दोनों का प्रसाद। अन्य दिन दोनों का प्रसाद, परंतु एक दिन कभी ब्रजराज का अलग और केवल कृष्ण का प्रसाद ये प्राप्त है। तो परवेश मानम स्नेहनो मात्रा भोग पुरंदरः, मां के द्वारा श्री यशोदा जी परोस रही हैं और भोग पुरंदर होकर के श्री जगन्नाथ प्रभृति क्षेत्रों में महाभोग को आरोपते हुए, श्री गोवर्धन प्रभृति क्षेत्रों में अन्नकूट को आरोपने वाले, श्री वैकुंठ आदि में महाभोग को आरोपते हुए जो विराजमान हैं, वे भोग पुरंदर सर्व सद्गुण संपन्न चतुर्विध अन्न को भोजन करते हुए विराजमान हो रहे हैं। पृथक कचोलासु विचित्र प्रपूरितम विस्तीर्ण कनक स्थल्या नीत्वा कवलयन भृशम। वहां पर पृथक पृथक कचोलासु, अनेक अनेक कटोराएं रखे हुए हैं। कचोला, कचोला माने अनेक अनेक कटोरी, कटोराएं रखे हुए हैं। उन कटोराओं में विचित्रासु सुपूरितम, विचित्र कटोरा रखे हुए हैं और उनमें प्रपूरित भरे हुए विस्तीर्ण कनक स्थल्याम, और एक बहुत बड़ी थाल सोने का वो बीच में रखा हुआ है। नीत्वा कवलयन भृशम, उसमें यशोदा जी परोस रही हैं और श्री कृष्ण कवलयन एक एक कौर आनंद पूर्वक आरोग रहे हैं।
मात्रा कदाचित पित्रा च भ्रात्रा क्रमशो मुखे समर्प्यमाणम यत्नेन कबलम लीलया ददत। कितना स्नेह श्री ब्रजवासियों का कि उस समय श्री यशोदा जी परोस रही हैं, परोसते परोसते भी अपने हाथ से कोई कौर लेकर के कन्हैया के मुख में खिला रही हैं। अपने हाथ से जब तक कन्हैया के मुख में कौर नहीं दिया जाए तब तक यशोदा को संतोष नहीं हो रहा है। तो कृष्ण अपने हाथ से भी खा रहे हैं, नंद बाबा भी खिला रहे हैं, तब भी समर्पमानम यत्नेनो कभी पित्रा कभी भ्रात्रा क्रमशो मुखात, कभी श्री दाऊ जी दाऊ भैया, कभी श्री नंद बाबा और कभी श्री यशोदा जी भी कोई कौर कृष्ण के मुख में क्रमशः दे रही हैं। और समर्पमानम यत्नेनो कवलम लीलया अदत, इन्होंने लीला पूर्वक यत्न पूर्वक समर्पित जो अन्न है उसको कौर को अरोगा है। तथा पानक जातम चो कचोलाभृतम उत्तमम, कटोरा में जो सुंदर पानक, आम का पना, खरबूजा का पना, अन्य जितने भी पेय द्रव्य हैं वे कटोरा में जो रखे हैं उनको आभृतम उत्तमम, जो भरे हुए हैं उनको भी भृंगारिका भृताश्चापः, उनको श्री कृष्ण पी रहे हैं। और पास में ही भृंगारिका झारी रखी हुई है, टोंटी वाली भृंगारिका, उस भृंगारिका उसमें भृताश्चापः, उसमें रखा हुआ जो जल है उस जल को भी आप झारी से भी पी रहे हैं, टोंटी वाली जो झारी है उससे भी पीते हुए विराजमान। जय जय जय। मध्य मध्य पिबन शिवा, परम परम मंगल में जो जल है उसको भी आप बीच बीच में पीते हुए विराजमान हो रहे हैं। आदौ सुमुष्टम, अब आगे एक लीला बहुत सुंदर वर्णन करेंगे कि आदौ सुमिष्टम उत्कृष्टम कोष्णम सघृत शर्कराम। सबसे पहले पुरानी रीति है कि पातल के मध्य में घी मिलाकर के गर्म भात, माने उष्ण, माने सहता हुआ कोष्ण जो भात है, न ज्यादा बलबलता न ज्यादा एकदम ठंडा, कोष्ण भात जो है वो कुनकुना भात वह बीच में रखा जाए। सघृत शर्करा, घी और शर्करा मिलाकर के उस भात को बीच में रखा गया। आदौ सुमिष्टम उत्कृष्टम कोष्णम सघृत शर्कराम, घृत शर्करा से युक्त जो कोष्ण कुनकुना भात है, ज्यादा गर्म भी नहीं ठंडा भी नहीं, सुहाता हुआ जो भात, उस भात में घी और शर्करा मिलाकर के बीच में परोसे गई और सबसे पहले उसका ही भोजन किया जाएगा। माने लवण का त्याग करके मिष्ट जो वस्तु है उसके द्वारा ही पहले पंचग्रास लिए जाएंगे। ये शास्त्र की रीति भी है कि प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, व्यानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा, इनको पांचों उंगलियों से, इनमें कोई उंगली वर्जित नहीं है, पांचों उंगलियों से एक एक और पंचग्रास जो पंचाग्नि है हृदय में, उदर में जो बड़वाग्नि, जो वैश्वानर अग्नि है, अहम वैश्वानर भूत्वा प्राणानाम देहमास्थित, उस वैश्वानर अग्नि को पंच आहुति देने का शास्त्र में विधान है। तो सबसे पहले जैसे भोजन का आप कन्या तो नहीं करेंगे, परंतु जो नंद बाबा या जो शास्त्र की विधि है वे उसमें पहले जल लिया और जल लेकर के भोजन के चारों ओर जल को फिराया गया और ये कहा गया कि सत्यम त्वरितेन परिषिंचयामि, कि ये जो अन्न है इसको मैं सत्व, सत्य और ऋत इनसे युक्त कर रहा हूं। तो उस अन्न के जितने भी दोष हैं उन दोषों को निवृत्त करने के लिए सबसे पहले वेद मंत्र के द्वारा सत्य और ऋत इनके द्वारा उस जल, उस अन्न को सींचा जाता है। तो सत्यम तु ऋतेन परिषिंचयामि, ये ऐसा कहकर के जल को भोजन के चारों ओर घुमाया जाता है। फिर इसके बाद में कहीं बल वैश्वदेव के रूप में ही कुछ आहुति प्रदान की जाती है जो बल वैश्वदेव के रूप में है। गृहस्थीगण जैसे करते हैं, चित्राय नमः, चित्रगुप्ताय नमः, यमाय नमः, यम धर्मराजाय नमः, सर्वभूतेभ्यो नमो नमः, या भूस्वाहा भौस्वाहा स्वस्वाहा भूर्भुवस्व स्वाहा, इन चार व्याहृतियों के द्वारा आहुति दी जाएंगी। अब आहुति देने के बाद में फिर हाथ में जल लिया जाएगा और जल लेकर के आचमन किया जाएगा और कहा जाएगा कि अमृतोपसरणम असि, कि अमृत जो है उसका उपसरण माने मैं नीचे बिछोना बिछा रहा हूं, ये अमृत रूप जल इसको नीचे रख रहा हूं, फिर इसके ऊपर भोजन किया जाएगा तो वो अमृत के ऊपर फिर भोजन रखा जाएगा। अब भोजन करने के बाद में फिर अमृता प्रधान फिर से आचमन किया जाएगा, माने अमृत से ही इसको ढांका, नीचे भी कटोरा ऊपर से भी कटोरा, अमृत का कटोरा ही नीचे, उसके ऊपर भी, पेट में भी। जैसे जो वैश्वानर हैं उन वैश्वानर का पूजन करने के लिए ये किया जाएगा। उसी में पंच आहुति दी जाएंगी।
प्राणाय स्वाहा, अपानाय स्वाहा, व्यानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा और समानाय स्वाहा, ये 5 आहुति दे करके फिर ब्रह्मणे स्वाहा में जितनी भी आहुति, जितना भी भोजन है उसको अपनी रुचि के अनुसार सब भोजन किया जाएगा। तो यहां पर वही पद्धति, कहीं उसको जो शास्त्रीय पद्धति है, वैदिक पद्धति, उसका निरूपण कर रहे हैं कि सबसे पहले श्री कृष्ण ने आदौ सुमुष्टम उत्कृष्टम कोष्णम घृत शर्करम पायसम नाटका पूप फेणका रोटका युतम। सबसे पहले सुमिष्ट कुनकुना घी और शर्करा से युक्त जो ओदन है उसको खाया। नंद बाबा भी कहे पहले ओदन खाओ, चलो पहले घी भात जो है वो घी भात उसको खाओ, वहां से शुरू करो। नमकीन पहले नहीं, खटाई पहले नहीं, पहले घी भात से यहां से शुरू करो। ये आदेश जैसे नंद बाबा भी सिखा रहे हैं कि तो आदौ सुमिष्टम मीठा उत्कृष्ट कोष्ण घृत शर्करा से युक्त जो पायस खीर, उस खीर को श्री कृष्ण ने अरोगा है। फिर नाटिका पूप फेणका रोटिका अन्य अन्य जो हैं, नाटिका माने जो सेव, आपूप माने पुआ, फेणका माने फेनी, रोटी, इन सबों को भी खाया। इन सबों को भी श्री कृष्ण आरोगते हुए विराजमान हो रहे हैं। नारिका, आपूप, फेणका, रोटिका, इनको आरोगते हुए विराजमान हो रहे हैं। अन्य आने घृत पकवानी रसाल सहितानि चो, अन्य घी के पके हुए रसाल सहित अन्य जितने भी पदार्थ हैं उनको भी दध दुग्ध प्रकारोत्थ मिष्टानी अन्य अपराणी चो, दधी दूध इनसे के बहुत से विकार, उनसे बनी हुई जो वस्तुएं हैं उनको भी श्री कृष्ण ने अरोगा है। मध्य सूक्ष्मम सितम भक्तम कोष्णम सुरभि कोमलम बटकई परपटई शाकई सूपैश्च व्यंजने पदैवा। बीच बीच में सिक्तम भक्तम घी से युक्त भात को, सुरभि कोमलम सुगंधित जो भात है कोमल, उसको बटकई, बटकई माने बड़ा, बड़ा के साथ में, फिर परपटई, परपट माने पापड़, पापड़ मिला करके, बड़ा मिला करके, और शाकई, शाक के साथ में सूप माने दाल, इनको मिला करके, और व्यंजन ही पर ही अन्य व्यंजन जो हैं उनके साथ में उन वस्तुओं को भोजन कराया। और मधुराम्ल रस प्राय, जिसमें कहीं मधुर है कहीं अम्ल है, सारे रस भी जिसमें मिले हुए हैं। प्रायो गोरस साधितई, और प्यार प्रायः जो दूध से बने हुए हैं, गोरस से, दही दूध घी इनसे जो बने हुए हैं। कट चूर्णान्वितई अम्ल द्रव्यई, जिसमें कहीं मिर्च, कटचूर्ण, कटु माने मिर्च, संस्कृत में मिर्च का स्वाद बताया गया कटु, और नीम का स्वाद बताया गया तिक्त। उल्टी बात है, फिर बाद में बदल गया। ये भाषा के ही प्रकृति में भाषा की यात्रा।